हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं सेमेस्टर थ्री के History के माइनर पेपर का। ठीक है, सेमेस्टर थ्री का ये माइनर पेपर्स का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो कि मैं इसमें करवाने वाला हूँ। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं हमारे आज के पहले क्वेश्चन से। ये जो क्वेश्चन है जो मैं बता रहा हूँ ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और मैं जो minors का पेपर है उसमें मैं चार से पाँच क्वेश्चन ही करवाऊंगा और ये चार से पाँच जो क्वेश्चन होंगे वो सारे इंपॉर्टेंट है। ये समझिए ये समझ लीजिए कि चार से पाँच क्वेश्चन जो करवाऊंगा वो सारे क्वेश्चन आपके परीक्षा में आएंगे, ठीक है। तो बड़े ध्यान से इस क्वेश्चन को देखिएगा। तो चलिए क्वेश्चन में आप बात करते हैं कि पहला हमारे पास क्वेश्चन है कि भारत में अरब आक्रमण के कारण और प्रभाव को लिखे। भारत में अरब देशों के जो आक्रमणकारी आते थे, भारत पर आक्रमण क्यों किए और उसका क्या कारण है? तो ये तो हमें पता ही है कि पहले के समय में क्या होता था, भारत में बहुत सारे मंदिर, खजाना वगैरह बहुत ज़्यादा हुआ करते थे, ठीक है। तो मंदिर को मंदिर और खजाना को लूटने के लिए अरब आक्रमणकारी ज़्यादातर भारत आए थे, ठीक है। तो उसी पर सबसे पहले हम बात करेंगे, आंसर पर आते हैं। तो सबसे पहले अगर भारत पर आक्रमण करने वाले जो है सफल आक्रमणकारी थे वो थे मोहम्मद बिन कासिम, ठीक है। जो सबसे पहले भारत पर एकदम सफल आक्रमण करके किसी को हरा करके यहाँ पर शासन स्थापित करने वाले थे, यही थे मोहम्मद बिन कासिम। तो ये क्या देखिए, इसके बारे में ये जान लीजिए कि ये भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम अरब मुस्लिम था, ठीक है। प्रथम अरब मुस्लिम, अरब देशों का पहला मुस्लिम था जिसने भारत पर आक्रमण किया था, वो भी सफल आक्रमण, ऐसा नहीं कि हार गया, जीत गया यहाँ पे आकर, ठीक है। पहला बात हमने कर ली। उसके बाद है मोहम्मद बिन कासिम ईरान के गवर्नर अल हज्जाज का सेनापति के साथ साथ उसका दामाद भी था। देखिए ईरान के ईरान के जो गवर्नर थे अल हज्जाज, उसके सेनापति भी थे, साथ ही उसका दामाद भी थे। सात सौ बारह ईस्वी में अल हज्जाज ने कासिम को भारत पर आक्रमण करने के लिए भेजा था। यानी कि ये चीज़ जान लीजिए कि सात सौ बारह में ही मोहम्मद बिन कासिम भारत पर आए थे और भारत पर आक्रमण किए थे, ठीक है। उसके बाद देखते हैं मोहम्मद बिन कासिम इस्लाम के आरंभिक काल में उम्मैयद खिला उम्मैयद खिलाफत खिलाफत का एक अरब सिपाह सिपाह सलार था, ठीक है। जो उम्मैयद आंदोलन जब चलते थे, उम्मैयद आंदोलन के में भाग लेने वाले एक सेनानी थे ये, ठीक है, मोहम्मद बिन कासिम। और मोहम्मद बिन कासिम जो है ये काफ़ी नामी नाम है वह, ठीक है। इसने सत्रह साल की उम्र में ही उम्र में से ही उसे भारतीय उपमहाद्वीप पर हमला करने के लिए भेज दिया गया था। यानी कि भारत पर जब वो आए थे तो उसका उम्र मात्र सत्रह साल था। समझ सकते हैं कितना कम उम्र में ही भारत पर आक्रमण करने के लिए आया था, ठीक है। कासिम का जन्म सऊदी अरब में स्थित ताइफ शहर में हुआ था। ताइफ शहर जो कि सऊदी अरब में, वहाँ पर उसका जन्म हुआ था। मोहम्मद बिन कासिम के आक्रमण के वक्त सिंध का शासक दाहिर था। जब उसने आक्रमण किया यहाँ पर तो यहाँ का जो सिंध का जो राजा था वो था दाहिर था, उसके साथ उसका मुकाबला भी हुआ।
तो हुआ ये जो लड़ाई हुआ था जो यहाँ पर देखा उसका युद्ध को बोलते का नाम था रावण का युद्ध। यहाँ पर जब मोहम्मद बिन कासिम ने हिंद पर आक्रमण किया था तो हिंद में तो दाहिर का शासन चलता था, तो दाहिर के साथ मोहम्मद बिन कासिम का लड़ाई भी हुआ था, ठीक है। और इसमें मोहम्मद बिन कासिम ही जीते थे और दाहिर का हार हो गई। तो देखिए 20 जून सात सौ बारह ईस्वी को यह युद्ध मोहम्मद बिन कासिम और सिंध के राजा दाहिर के साथ हुआ, ठीक है। और इस युद्ध में दाहिर हार गया था, दाहिर हार गया था, मोहम्मद कासिम जीत गया था, ठीक है। दाहिर के पुत्र व ब्राह्मणवाद के राजा जय सिंह को हराकर कासिम ने इस पर कब्जा कर दिया। इसके अलावा उसके जो बेटा था उसको भी हराया और उस जगह पर अपना कब्जा बना लिया मोहम्मद बिन कासिम ने। उसके बाद देखते हैं कि सात सौ सत्रह ईस्वी में मुल्तान को जीतकर कासिम ने बहुत सारा धन प्राप्त किया तथा इसका नाम स्वर्ण नगर रख दिया। ये मुल्तान जो कि अभी पाकिस्तान में है, जो पहले तो भारत और पाकिस्तान एक ही जगह में था ना, तो पाकिस्तान को मुल्तान को हराकर और वहाँ उस जगह का नाम मुल्तान से बदल करके स्वर्ण रख दिया, ठीक, स्वर्ण नगर। आगे देखिए भारत पर अरबों के आक्रमण के का कारण क्या थे। भारत देशों के जो आक्रमणकारी थे भारत में आक्रमण किए क्यों थे, क्या कारण था? तो पहला कारण था कि साम्राज्यवादी प्रसार। पश्चिमी एशिया और अफ्रीका को जीतकर उसे अरब मुस्लिम देश बनाकर बना चुके थे। अब वो भारत को भी सीमा को ही ऐसा बनाना चाहते थे। तो अरब देशों को जो आक्रमणकारी थे उसने तो पहले तो पश्चिमी एशिया को हरा दिया था, अपने में मिला लिया, फिर अफ्रीका को भी हराया, फिर अपने देश में मिला लिया। फिर अब उसकी नज़र अब भारत पर पड़ गया था कि वो भारत को भी हराकर अपने राज्य में मिला लेगा, इसलिए उसने भारत पर भी आक्रमण किया था। फिर उसका दूसरा मकसद यह था कि इस्लाम धर्म का प्रचार करना। तो मोहम्मद बिन कासिम तो मुस्लिम थे और अरब देशों के मैक्सिमम आक्रमणकारी मुस्लिम थे, तो वो चाह रहे थे कि मैं दुनिया का अलग अलग देशों में मुस्लिम को फैलाऊं, तो उसी मकसद से इसने आक्रमण किया था। देखो अरब हिंदुओं की मूर्ति पूजा व अवतारवाद या बहु बहुदेववाद से घृणा करते थे, ठीक है। अरब देश के जो लोग थे वो भारत में जो मूर्ति माना जाता था, मूर्ति पूजा माना जाता था, अवतारवाद, बहुदेववाद, एक साथ बहुत सारा जो देवी देवता को पूजा किया जाता था, उस सबको सख्त खिलाफ थे, वो इसको नष्ट करना चाहते। ऐसे धर्म को नष्ट करके वो भारत में इस्लाम का प्रसार करना अपना पवित्र कर्तव्य मानते थे। उनका मकसद था कि यहाँ पर इस्लाम धर्म को फैलाना। आगे देखिए धर्मांधता, ये बात क्या कर धर्मांधता का मतलब क्या होता है? भारत पर अरबों के आक्रमण का एक अन्य कारण यह भी रहा, यह भी कहा जाता है कि वे वे भारत अरब भारतीयों का धर्म परिवर्तन करना चाहते थे। अरब देशों के जो आक्रमणकारी थे वो चाह रहे थे कि भारत के जितने भी लोग हैं, भारत के लोगों का, हिंदुओं का धर्म परिवर्तन करके मुस्लिम बना दिया जाए, वो चा, यही चाहते थे, ठीक है। भारतीयों को लूट कर, लोभ और आतंक का भय दिखाकर धर्म परिवर्तन को इस्लाम की सेवा बताया है, ठीक है। यानी कोई मकसद ही था कि भारत में मैं आतंक फैला दो, लोगों को डरा के धमका के और लोग जो हिंदू जो थे या फिर अन्य धर्म के लोग थे उसे मुस्लिम में कन्वर्ट कर दो, यही उसका मकसद था।
अगला मकसद उसका ये भी था, देखिए कि पूर्व की पराजय का बदला, यानी कि पहले उसका हार हुआ था, पहले भारत का आक्रमणकारी से जो हारा था उस सबका बदला भी लेना वे चाहते थे। अभी तक अरब पराजित हुए थे तथा वे भारत पर विजय प्राप्त करके अपनी निराशा और खींच को मिटाना चाहते थे। मकसद यही रहा कि पहले जब वो अरब आक्रमणकारी को हार होती थी, उसी हार का वो बदला लेने के लिए भारत पर आक्रमण किया ताकि वो यहाँ के शासकों को हरा सके। उसके बाद कहते हैं अरबों अरबों के आक्रमण का भारत पर प्रभाव और परिणाम। देखिए अरब आक्रमणकारियों ने भारत पर तो आक्रमण किया, तो उस पर भारत पर क्या प्रभाव पड़ा। देखो लेनपुर ने अरब आक्रमणों का परि, परिणामहीन बताया। लेनपुर क्या कहते हैं कि भारत के अंदर अरब आक्रमण जो किया था उसका भारत पर कोई खास प्रभाव पड़ा नहीं, कोई इफेक्ट पड़ा नहीं। उसने लिखा है कि भारत और भारत और इस्लाम के इतिहास में ये एक साधारण घटना मात्र था। क्या कहते हैं, ये मात्र साधारण घटना था, कोई खास इफेक्ट नहीं पड़ा। इतिहासकार हैग कहते हैं, लिखते हैं कि अरबों का की सिंध पर विजय भारत के इतिहास की एक साधारण और महत्वहीन घटना थी। तो क्या वो क्या क्या कर रहे हैं, अब हैग कर रहे हैं कि भारत पर जो मुल्तान के शासक दाहिर को हराया था, तो दाहिर को और सिंध को सिंध को हरा कर जो जीत लिया, तो वो कोई बहुत बड़ा तीर नहीं मार लिया था, वो सिंपल सी घटना थी, इसका मानना था। ठीक है, आगे क्या लिखते हैं, और इसका विस्तृत देश के कोने पर ही इसका प्रभाव पड़ा था, यानी कि बड़ा जो आक्रमण हुआ था वो कुछ खास एक ही जगह पर प्रभाव पड़ा था, पूरे भारत पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ा था। देखिए आगे देखिए, अरबों के आक्रमण का राजनीतिक प्रभाव लगभग शून्य था, राजनीतिक रूप में कोई प्रभाव ही पड़ा नहीं था, परंतु सिंध का राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक विनाश हुआ था। लेकिन ये बोला कि सिंध में भारत पर तो कोई उतना प्रभाव नहीं पड़ा, लेकिन अगर सिंध का अगर राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक विनाश हुआ था, हिंदू धर्म, संस्कृति और हिंदू भूमि की भयंकर क्षति हुई थी। ये सब बात कर रहा है सिंध का, वहाँ पर हिंदुओं को काफ़ी क्षति हुई थी। आगे देखिए, अरबों की विजय, की सिंध विजय से उनके पैर भारत में जम गए थे। अरब कबीले सिंध के कई शहरों में व्याप्त हो गए। जब भारत का जब सिंध को हरा दिया था अरबों ने, तो वहाँ पर अपना कब, पैर जमा लिया, कब्जा जमा लिया, वहाँ पर कब, कब्जा करके वहाँ रहने भी लगे थे। अरब कबीले भी बसने लगे यहाँ पर, अरब अरबों को शहर भी बस गए थे। उन्होंने मंसूरा, बेजा, महफूजा तथा मुल्तान में अपनी बस्तियाँ स्थापित कर उपनिवेश बना लिए थे। ये ये जगह का नाम है, यहाँ पर उसने अपनी बस्तियाँ बना ली, उसके लोगों का जनसंख्या यहाँ पर बढ़ गया था, यहाँ पर वो लोग पूरी तरह से बस गए थे। तो कुल तरह से ये क्वेश्चन हम लोगों ने इस वीडियो में है कर लिया है पूरा कंप्लीट। आशा आप लोग को अच्छा लगा होगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।